फ्रंट बेसन का हलवा, बेसन का हलवा किसे खाना पसंद नहीं होता, हर कोई इसे खाना बहुत पसंद करता है, तो चलिए फ्रेंट्स आज हम बनाते हैं बेसन का हलवा, लेकिन आज हम इसे बिल्कुल युनीक तरीके से बनाएंगे, क्या आपने इससे पहले कभी ऐसे बेसन क हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप बेसन लिया, फ्रेंट्स जैसा कि हम जानते हैं बेसन का हलवा हमारे पेट के लिए भी बहुत अच्छा होता है और यह हड्यों को मजबूत करने के साथ हमारे पेट के लिए भी काफी लापदायक होता है और इसमें प्रोटीन, आईरन, बिटामिन, मिनरल्स पाए जाते हैं। तो चलिए friends, हलवा बनाना सुरू करते हैं। Friends, यहाँ पर हम एक कप बेसन लेंगे और बेसन को बोल में ट्रांसवर करेंगे। Friends, आज हम हलवा बहुत ही युनीक तरीके से बनाएंगे और बेसन का हलवा आप जितना बनाना चाहें, उतना बना सकते हैं। जिस कप से हमने बेसन लिया था, उसी कप से हम एक कप दूद लेंगे और इन दोनों चीज़ो को हमें भिकसर की मदब से मिक्स करना है। आज हम दूद में भिगोकर बेसन का हलवा बनाएंगे। प्रेंट्स क्या कभी ऐसे आपने हलवा बनाया है तो एक बर कमेंट सेक्शन में लिके जरूर बताईएगा अब हम इसको जब तक मिक्स करेंगे जब तक इसके लंप्स खतम नहीं हो जाते प्रेंट्स जब लंप्स स्टानले से कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर लंप्स है या गुटली है तो उससे हमारे हलवे में कोई अंतर नहीं आएगा बलकि जब हम बेसन को भूनेंगे ना तो वो एक दानेदार फ्लेवर आएगा अब हम इसको पांस से दस मिनिट के लिए रेस्ट पे रखने के बाद तो फ्रेंट्स ये देखिए मैंने इसको रेस्ट पे रखा था इसके जो लंप्स थे वो वह बलकुल खत्म हो गए हैं अब हम चलता हैं गैस की तरफ और गैस पे एक पैन रखते हैं तो फ्रेंट्स यह देखिए मैंने गैस पे एक पैन रख दिया है अब हमने जिस कप से बेसन और दूद एट किया था उसी कप से हम एक कप घी लेते हैं और घी को अपने पैन में एड करते हैं फ्रेंट्स मैं यहाँ पर देसी घी का इस्तमाल कर रहे हूँ आप चाहे रिफाइन या कोई भी और ओयल यूज़ कर सकते हैं जो आप खाना पसंद करते हैं फ्रेंट्स यह देखिए हमने घी को हलका सा गर्म कर लिया है अब हमने जो मिक्स बना के रखा था उसको हम घी में एड करेंगे फ्रेंट्स आपको यहाँ पर यही ध्यान रखना है कि घी को बहुत हलका सा गर्म करना है अब हम इसे हिलाएंगे नहीं और ऐसे ही से कवर करके पाँच मिनिट के लिए मीडियम टू स्लो वाच पे पकने देंगे फ्रेंट्स इस हलवे की यही खास्यत है कि हमें इसको बिल्कुल नहीं चलाना है तो चलिए फ्रेंट्स पाँच मिनिट हो चुके हैं अब हम अपनी लिट को हटा के देखते हैं तो friends ये देखिए, हमारा जो better था, वो अच्छे से pen से बिलकुल अलग हो गया है, और ये सीख भी गया है, आप चाहें तो इसे turn कर सकते हैं, लेकिन मैं अभी इसे turn नहीं करूंगी, इसको यहीं पर ऐसी ही तोड़ दूंगी, इसको हमें बिलकुल बारिक-बारिक हिसों में त बेसन पे बहुत ही अच्छा सा color आ गया है, और इसका जो texture था वो भी change हो गया है, क्योंकि हमारा बेसन एक side से अच्छे से सिख गया है, friends ऐसे ही दीरे-दीरे करते हुए हम पूरे बेसन को अच्छे से तोड़ देंगे, तो friends ये देखिए, मैंने बेसन को बहुत ही अच्छ सा color भी आ गया है, अब हम इसको दूसरी side change कर देते हैं, क्योंकि हमें दोनों तरफ से बेसन को सेख ना है, तो friends ये देखिए, मैंने दूसरी side भी बेसन को अच्छे से turn कर दिया है, और इसको सेखने के लिए छोड़ दिया है, friends हम इसको लगतार सेखते रहेंगे, लेकिन spatula क मदद से हम इसको दबाते भी रहेंगे, ताकि ये बिल्कुल बारिक मैश हो जाए, तो friends ये देखिए, इस पेचला की मदद से मैं इसको बहुत ही अच्छे से दबा रही हूँ, और इसको धीरे धीरे पकनी दे रही हूँ, हमें इस बात का ध्यान रखना है, गैस की flame को हमें medium to slowly रखना है, flame को high नहीं करना है, तो बेसन नहीं तो बेसन बाहर से जल जाएगा और अंदर से कच्छा रह जाएगा, तो friends अब देख रहे हैं न, बेसन पे एक अकसा color आ गया, अब तो friends ये देखिए, हमारा बेसन बहुत अच्छे से सिख गिया है, अब हम और इसका color भी क 1 4th cup चीनी एड़ कर रही हूँ, आप चाहे तो 1 cup चीनी भी एड़ कर सकते हैं, मेरे यहाँ पर मीठा थोड़ा कम खाया जाता है, इसलिए मैं चीनी का इस्तमाल थोड़ा कम कर रही हूँ, आप चीनी की जगा इसमें गुर भी डाल सकते हैं, उससे भी इसका flavor बहुत ही अच नहीं जाता, हमारा हल्वा अच्छे से पत नहीं जाता, इसको लगतार चलाते रहना है, गैस की flame को हमें अभी भी medium to slow रखना है, तो friends यह देखिए, पानी में अच्छे से boil आने लगा है, और पानी धीरे-धीरे basin के साथ mix होने लगा है, friends आप चाहें तो इसमें color भी add कर सकत हैं, लेकिन मैं इसमें color नहीं add कर नहीं, क्योंकि बेसन का color अल्रेडी बहुत ही अच्छा है, अब हम इसमें थोड़े से dry fruits, जो भी आपके पस हो या आपको पसंद हो, वो add कर देंगे, और 2-3 ilaichi का powder add कर देंगे, तो friends यह देखिए, बेसन ने पानी अच्छे से soak लिया है और हल्वा बनके बिल्कुल तैयार है, आप देख रहे हैं ना हल्वा बहुत ही दानेदार बनाए, ऐसा हल्वा जब हम normally बनाते हैं तब नहीं बनता है, तो friends यही तरीका था और यही बहुत ही best तरीका है दानेदार हल्वा बनाने का, अगर आपको इस तरह से मिठाई बनान तो चलिए friends, हल्वे की ब्लेटिंग करते हैं, एक बोल लेते हैं और इसमें अपने हल्वे को सर्व करते हैं, friends यह हल्वा खाने में इतना टेस्टी लगता है, जब मैंने यह पहली बार खाया था तो मुझे भी पता ही नहीं चलाता है कि यह दाल का हल्वा है, यह बेसन का हल बिल्कुल दाल के हल्वे जैसा टेस्ट देता है, जैसे राजस्थान में गुलाब हल्वा मिलता है उस तरीके से इसका टेस्ट होता है, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, आप इसे एक बार जरूर बनाएं, कमेंट करके लिखिए कैसा बना और आपको खाने में कैसा तो फ्रेंट्स आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्षन में लिखके जरूर बताएगा रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजेगा चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा अब हम इसे ऊपर से थोड़ा सा गार्निश कर देंगे ताकि ये देखने में और भी ज़्यादा खुब सोरत लगे तो फ्रेंट्स कल फिर मिलना है एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू पाबाई खाते रहिए खिलाते रहिए मस्त रहिए और इन बरसात के मोसम में बेसन के हलवे का लुफ्ट उठाते देंगे तेंगी